बिसमिल्ला रिमारे रहीम, असलालेकुम फ्रेंज, वेलकम बैक तो मैं चानल और ये हम लोग जा रहे हैं होटेल की तरफ और होटेल का नाम है हैश्टाग 968 और ये शायद गुबरा करके कोई जगे है वहाँ पे है और काफी जो है वो दूर है तो हस्बर ने एक्सप्रेस वे पकड़ा था और ये हम लोग यहाँ पोखच चुके हैं और ये थोड़ा सा मैंने इसको शूट करने की कुशिश की थी और काफी प्यारा सा होटेल था वाम लाइटिंग्स वगेरा जो है वो अंदर लगी नी थी और काफी जो है वो एक रोमांटिक सा महौल जो था वो होटेल का बनावा था और बहुत अच्छा लग रहा था काफी दिन के बाद जो है इस तरीके की जगापे हम लोग ने विजिट किया था तो काफी अच्छा लग था और ये मही फ्रेंड की वो वाइफ है और इनी की एनिवेस्ट्री पे इससे पहले हम लोग गए थे और इनसे में बहुत अच्छी से फ्रेंड्शिप हो चुकी है क्योंकि बहुत बहुत प्यारा नेचर है इनका तो ऐसा है और ये हम लोग ने हम आप पे एंट्री ली है और ये जो है ये होटेल है और बेटे जो है मेरे वो बड़े एक्साइटेड है और हजबन के साथ ये खड़े में है और अभी बैटने वगएर के लिए हम लोग सीट वगएरा का देख रहे हैं कि क्या है कहां पे है उसके बाद ये जो है वो होटेल है और इसको मैं थोड़ सा कवर किया है उसके बाद गाइस यहां पर आप देख सकते हैं कि इस तरीखे का जो है वो सीटिंग अरेंजमेंट है यहां पर और उसके बाद जो मैन्यू था वो हम लोग ने डिसाइड किया और मुस्तफा बहुत एक्साइटेड है और बहुत अच्छी चीज़ें थी मेन्यू में काफी अच्छी चीज़ें थी टेस्टी चीज़ें थी लाइक जो यहां पर चिकन टिका हमें स्टार्टर में ओर्डर किया था तो वो काफी टेस्टी था देन फिर यहां की एक और चीज बहुत अची थी एक मेथी मटर मलाई करके कोई डिश थी तो बहुत ज़दा टेस्टी मुझे लगी और इसके अलावा देन यहां पर फालूदा जो है हमने खाया तो वो भी काफी टेस्टी था वो भी काफी मज़े का था तो यह साही चीज़े जो है वो हमें यहां की पसंद आई और खाना भी अच्छा था तो अगर आप यहां पर आना चाहते हैं तो आप आ सकते हैं और एक बर आके आप ट्राइ करें यहां का खाना तो यहां का खाना जो है वो काफी अच्छा है टेस्टी है हम सबको पसंद आया और इसे पहले जो होटेल हम लोग गए थे गाइस वो केव नहीं था वो फूड लैन होटेल था और वहां की भी थोड़ी सी क्लिप मेरे पास है तो मैं वो भी शेयर करूँ भी आपसे सो यहां पर इनकी जो मस्ती है वो जारी है और काफी अच्छा खाना था मज़ा है हमें तो और यह जो है यह गुबरा में ही है तो यह पूरा सेटप था यहां पर और स्वीट्स में भी काफी विराइटी थी और menu में भी इनके पास chart थी इनके पास appetizers होते हैं desert होता है then आपका snacks हो गया starters हो गया, like soup है और इसके अलावा Chinese भी इनके पास available था then इस तरह के चीज़ें थी अगर आप visit करना चाहते हैं तो कर सकते हैं you are good to go guys, चलिए मिलते हैं आपसे next vlog में तब तक के लिए bye bye, take care, अपना ध्यान रखेगा